CMTrivendraRawat ने अपील की है कि अफवाहों पर विश्वास न करें, प्रशासन जो खबर दे रहा है उसी पर विश्वास करें। प्रशासन समय समय पर अपने एडवाइजरी समाचार पत्रों, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से समय समय पर प्रसारित कर रहा है, उसी पर विश्वास करें। वहीं सीएम ने साफ कहा कि कई ऐसी सूचनाएं भी मिल रही हैं कि कई लोग जिन्हें क्वारंटाइन किया गया है वो प्रशासन के साथ सहयोग नहीं कर रहे हैं, सरकारी संपत्ति का नुकसान भी कर रहे हैं। सीएम ने साफ कर दिया कि अगर कोई भी सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाएगा तो उससे 4 गुना नुकसान वसूल किया जाएगा। सीएम ने साफ ये भी कहा कि जो भी लोग छुप रहे हैं और जो उन्हें छुपा रहे हैं, अगर वो खुद सामने नहीं आए और प्रशासन उन्हें ढूंढकर कार्रवाई करेगा।
कुछ छुटपुट घटनाएं हो रही हैं कि लोग अफवाहों के शिकार हो रहे हैं। एक तो मैं प्रदेशवासियों से कहना चाहूंगा कि अफवाहों पर ध्यान न दें, प्रशासन जो खबर दे रहा है उसी पर विश्वास करें। स्वास्थ्य विभाग वायरस से बचने के लिए समय समय पर अपनी एडवाइजरी समाचार पत्रों के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से और सोशल साइट्स के माध्यम से समय समय पर प्रसारित कर रहा है। आप केवल उन्हीं पर विश्वास करें। ये भी जानकारी मिली है कि जिन लोगों को भवनों में रखा गया है वो लोग प्रशासन का सहयोग नहीं कर रहे हैं। और एक इस तरह की भी शिकायत मिली है कि उन्होंने सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया है। मैं उन लोगों को चेताना चाहता हूं कि अगर सरकारी संपत्ति को किसी तरह का नुकसान होता है तो उस पर उनसे 4 गुना वसूल किया जाएगा और जो 2005 का एक्ट है आपदा प्रबंधन का, उसके तहत उन पर मुकदमा भी दर्ज किया जाएगा।